गैस बहुत सारे लोग मोटापे से परिशान है आज एक ऐसी चीज बता दूँँगा जिससे अपना मोटापा जो है 10-15 के लोग कम कर सकते हो आप महीने में और इससे पहले में मोटापे को उपर बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ तो आप अगर अपना मोटापा कम करना चाते हैं तो इस वीडियो में बने रहे सबसे पहले आपको मोटापकम करना तो दो 203 बातों पर आपको द्ध्यान पर के लात की अगर आप को एक क्म और और पड़ेगोज वह है exercise आपको exercise बहुत अच्छे तरीकें से करनी पड़ेगी आपकी बोडिकी जो कैलरी है वह बर्न हो नी start हो जाए और फैड्ट जो हो कम होना start तो आज आपको रस्वई की दो से तीन चीजे बताने वाला हूँ मैं आपको जिससे आप अपना मेटावलिजम बहुत ज्यादा फास्ट कर सकते हैं और अपने मोटा पे वो कम कर सकते हैं यह रेमेडी आपको सुभे और शाम करनी है दोनों टाइम करनी है और सुभे खाली पे बहुत सारे एंटिवाइटिक तत्व होते हैं साथी साथ में जो है फैट को कम करने के लिए आपके मोटा पे को कम करने के लिए बहुत ज्यादा चीजे होती है तो आप जो है जीरा ले ले जीरे को आपने उबालने रख देना है और उसके साथ में डालनी है आपने एक चम् हो सोने से कम से कम 20-25 मिंट पहले आप इस ड्रिंग को पीना स्टार्ट कर दें यह ड्रिंग जो आपके मेटावलिजम को पास्ट करेगी साथ ही साथ मैं इससे आपके मोटापा जो है बहुत तेजी से कम होगा और निम्बू जो है आपको citric acid परदान करेगा जिससे जो है आपकी बोड़ी के अंदर कोई जो ओईली चीज़ हो स्टोरेज नहीं होगी तो आप नहीं यह करना एक तो सुबह उठना है आपने एक remedy आपने रात को की थी मैं कहा रहा हूं आपका 10-15 किलो आपका मोटा पा आपका फैट आपकी चर्वी इ मेरे यह बोलते हैं कि भाई आप नेचुरल से भी यह सारी चीज़े करा देते हो पॉसिबल है लेकिन यह पॉसिबल जब है जब आप अच्छी डाइट करोगे अच्छा औरकाउट करोगे उसके बाद ही आप इन सब चीज़ों को कर सकते हो अब आपने रेमेडी रात को किय करने में बहुत ज्यादा हेल्प करती है मेटावलिजम को बूस्ट करती है इम्मुनिटी पावर बढ़ाती है मतलब एक हल्दी के अगर गुण किनवाने लग जाओं तो बहुत ज्यादा मिल जाएंगे आप सभी को तो आप जो हल्दी लेले हल्दी को आप उबालने रख द सब्सक्राइब कर सकते हैं वीडियो आप सभी के लिए आती रहेंगे ज्यादा ज्यादा शेयर जरू करना जय हिंद जय भारत